टीवी और फिल्म में प्रोड्यूसर एक्ता कपूर 42 साल की हो गई है 7 जून 1975 को मुंबई में जन्वी एक्ता बॉलिवड अभिनेता जीतेंद्र की बेटी है 42 साल की हो चुकी एक्ता कपूर आज भी कुमारी है इनका नाम कई बार करन जोहर के साथ जुड़ चुका है कुछ साल पहरे एक इंटर्व्यू में करन ने कहा था कि अगर एक्ता और मुझे दोनों को कोई नहीं मिलता तो हम एक दूसरे से शादी कर लेंगे हालां कि दोनों ने इस बात को कभी भी स्वयकार नहीं किया कि वो रिलेशन्शिप में है करन ने ये भी कहा था कि मैं एक्ता से शादी करता हूँ तो मेरी माँ जरूर खुश होंगी और वो भी इसलिए कि उन्हें सीरियल के बारे में पहले से ही जानकारी मिल जाएगी वहीं अपने एक इंटर्वी में एक्ता का कहना है कि उन्हें लगता है कि उनकी शादी धैरी की कमी की वज़े से नहीं हुई एक्ता ने बताया जब लोग उनसे पूछते हैं कि वो शादी कब करेंगी तो उन्हें गुस्ता आता है और वो लोगों से पूछना चाहती है कि तुम मेरे पैरेंट्स हो गया जो ये सवाल पूछ रहे हो एक्ता ने अपने करियर में बहुत से टीवी सीरियल्स बनाए जो बहुत काम्याब भी हुए जैसे हम पांच कहानी घर घर की क्योंकि सास भी कभी बहुती और कसोटिस जिन्दगी की शामिल है इसके सास साथ एक्ता कपूल लगातार अपने भाई का फिल्मी करियर बनाने में चूटी रहे इसके लिए उन्होंने कई बार ऐसी फिल्में बनाई जिसमें उन्होंने अपने भाई को रोल दिया उन्होंने बॉलिवूड फिल्मों के प्रोडेक्शन में साल 2001 में कदम रखा प्रोडियूसर के तौर पर उनकी पहले फिल्म थी क्योंकि मैं जूट नहीं बोलता इसके बाद उन्होंने सुपरनेचरल पार बेस्ट कुछ तो है और क्रिशना कॉटेज जैसी फिल्में बनाई